सबकी प्यारी शेहनाज गिल को हस्ते हुए आपने काफी समय से नहीं देखा हुगा लेकिन यहाँ हम आपको दिखाने जा रहे हैं शेहनाज जब सद्धार्थ थे हमारे बीच कितने खुबसूरत कितने खुशी जिन्दगी जीती थी उनकी जिन्दगी कितने खुबसूरत थी हमेशा अपने हस्मुक अंदाज से, अपने एंटेटेनिंग टालेंच से, अपनी अदाओं से, अपनी आवास से जादू चलाने वाली शेहनाज ने सद्धार्त शुकला के साथ रहते हुए खुद को काफे फिट कर लिया था फुद लाइव आकर जब कहा था, शेहनाज ने कि सद्धार्त के लिए वफ़ भी हो गई है शेहनाज गिल ने सद्धार्त के लिए वरकाउट किया, डाइट करने को लेकर वो काफी परिशान रही लेकिन वो डाइट भी करती रहे सद्धार्ट के घर पर आकर वो कह रही थी कि काफी मेहनत की उन्होंने तब जाकर उन्होंने उपने वेट पर कंट्रोल पाया वही जो बिग बॉस में कहती थी कि मुझसे ये बरदाश्ट नहीं होता कि बहुत टेस्टी खाने को हो और उन्हें कह दिया जाए नहीं खाना है वो शेहनाज जो काफी जादा हेल्दी थी उन्होंने इस तरह से खुद पर कंट्रोल किया इतनी खुश रहने वाली शेहनाज को जरा देखिए जब ट्रेडिशनल एटायर में डान्स करती वी शेहनाज गिल नजर आई थी इस लहंगे में शेहनाज जिस तरह डान्स करती नजर आई थी लोग ये देखकर वही पुरानी हस्ती वी इस शेहनाज को काफी मिस कर रहे हैं लेकिन शेहनाज इस दुबारा अंदाज में आप पता नहीν कब दीखेंगी क्योंकि शेहनाज के चहरे पर हसी की वज़ा सिर्फ और सिर्फ सिधारत शुकला ही थी सिधारत के साथ जीवन गुजारने का सपना शेहनास गिल देखा करती थी उसे शेहनाज के लिए सिधारत को खो देना मानो अपनी जिंदगी के हर सपने को तूरते विए अपनी आपों के सामने देखना और इसके बाद भी जीने की उमीद करने जैसा बराबर है इसलिए शेहनाज अब इस तरह सज कर सबर कर पता नहीं कब नजर आएंगी क्योंकि काफी समय हो गया है शेहनाज को इस तरह से खुश देख कर जो हस्ती खिल खिलाती लोगों को काफी एंटेटेन करती सी इस अंदाज में हस्ती हुई लोगों के बीश वो नजर आती थी नेक्ष्ट नाइन यूजरूम से त्रप्री की रिपोर्ट